दोस्तों, आज के इस वीडियो का टॉपिक है एक Dish Antina पे दो Reciver कैसे चलाएंगे। आजकल हर घर में कई सारे टीवी चलते हैं और Dish Antina एक ही रहता है, तो ऐसी स्थिति में क्या होता है कि हमें एक ही टीवी देखना पड़ता है और एक टीवी स्क्रैप में रखा हुआ रहता है। तो आप इस डायग्राम के ज़रिए एक ही dish tv से दो Reciver आप चला सकते हो। जैसा कि हमने एक Spelator लिया हुआ है, ये Spelator आपको पुराने केबल ऑपरेटर्स के पास से ही मिल जाएगा या फिर आप मार्केट से इसे खरीद सकते हो। कई सारे वीडियो में हमने देखा कि वो लोग जॉइंटर पे बोल रहे हैं कि आप दोनों तार जॉइंट करके दो Reciver चला लो, बट वैसा नहीं करना है, नहीं तो हमारा Reciver ख़राब हो जाएगा कुछ ही दिनों में। आपको लेना है एक Spelator, आप देख पा रहे हो, और इस Spelator को हम खोल लेंगे क्योंकि इसके अंदर का जो सर्किट है वो हमारे काम का नहीं है। ये देखिए, ये दो चैनल का Spelator है जिसमें हम एक साइड से पावर इन करते हैं और दो साइड से पावर आउट होता है। बट हमें इसके सारे सर्किट को निकाल लेना है क्योंकि इसका जो भी सर्किट है इसके अंदर लगा हुआ वो हमारे काम का नहीं है और वो हमारा Dish Antina पे काम नहीं करेगा। तो हमें सबसे पहले इसके बोर्ड को निकाल लेना है इस तरह से। आप ये Spelator नया या पुराना ले सकते हो, मार्केट में आपको पचास रुपया मिल जाएगा। एक Reciver पे दो डिश, एक dish tv पे दो Reciver चलाने के लिए कोई सा भी स्पेयर पार्ट्स मार्केट में अवेलेबल नहीं है, ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम है। तो हमें अपने से ही बनाना पड़ेगा। ये देखो, हमने इसके सारे सर्किट को निकाल दिया है। आप देख पा रहे हो ये कनेक्टर का जो पॉइंट है, एक साइड दो पॉइंट है, एक साइड एक है, और हमें लेना है चार हज़ार सात Diode. ये आप देख पा रहे हो वाइट रिबन जिस साइड लगा हुआ है वो है प्लस और उसके अपोजिट साइड में माइनस है। ये है हमारा PF। आप वन के PF ले सकते हो या इससे ऊपर का भी ले सकते हो। ये हमने फोर पॉइंट सेवन के का PF लिया है। आपको जो भी PF मिलता है आप लो, इससे कुछ भी फर्क नहीं पड़ता है। और आपको Diode के ऊपर इस तरह से लगा देना है। इसमें प्लस माइनस नहीं होता है, सिर्फ Diode में प्लस माइनस होता है। पी एस, PF में कोई भी प्लस माइनस नहीं होता है। तो आप कैसे भी करके आप PF को इस पर जोड़ दो। ये इस तरह से इसके ऊपर हमें सोल्डिंग कर देना है। सबसे पहले हम लोग जोड़ लेंगे, Spelator के भीतर का कनेक्शन जोड़ लेंगे Diode को। तो ये देखो प्लस साइड हमने इंडिकेशन दिया हुआ है कि आपको इस साइड Diode का प्लस रखना है। इस तरह सोल्डिंग कर लेना है और दूसरा Diode भी सेकेंड कनेक्टर पे हमें जोड़ देना है। इसे अच्छे सोल्डिंग कर देना है। ये भी ये सोल्डिंग हुआ नहीं है।
इसे अच्छे से सोल्डिंग कर देना है क्योंकि ये काफ़ी लंबा समय तक उपयोग में आने वाला है। ये हो गया। अब हमें दूसरे Diode को भी लेके इसी तरह सोल्डिंग कर देना है। जिस साइड सिंगल पॉइंट कनेक्टर है उधर प्लस और डबल साइड हमें माइनस देना है। Diode में आपको एक साइड प्लस एक साइड माइनस होता है। हमने दोस्तों डिजिटल मल्टीमीटर पे भी वीडियो बनाया है, आप वो देखो, उसमें हमने Diode के बारे में भी बताया है, तो आप वो वीडियो देख सकते हो। एक वीडियो में ही आपको बहुत सारा पार्ट्स टेस्ट करने के लिए हमने बताया है मीटर के ज़रिए, तो आप वो हमारा वीडियो ज़रूर देखो। अब इस तरह से हमें Diode को इस तरह से मिला देना है, इसे अच्छे से सोल्डिंग कर देना है। ये देखो, इसे हमने इस तरह सोल्डिंग कर दिया। PF को Diode के ऊपर सोल्डिंग करना है। ये आप देख लो अच्छे से, ये बहुत ही सिंपल है, इसमें कुछ भी हिडन नहीं है। इधर से हम LNB के लिए आउट करेंगे, इधर से दो Reciver का कनेक्शन हम डालेंगे, ये LNB में चला जाएगा और ये हमारा दो, दो पॉइंट हमारा Reciver से आएगा और सिंगल साइड कनेक्टर जो है वो LNB में चला जाएगा। अब हमें इसे, ये हमने जिसको ओपन किया था इसे ठीक कर लेते हैं और इसके ऊपर पीछे का कवर हम लगा देंगे, क्योंकि ये कवर लगा हुआ रहेगा तो पानी वगैरह इसमें नहीं करेगी। ये हो गया दोस्तों, ये कंप्लीट हो गया उपयोग के लिए। इस तरह से यदि आप कनेक्शन करोगे तो दो Reciver अच्छे से चलेगा, बट अगर आप वायर को डायरेक्ट जोड़ते हो तो एक ही चैनल जब हम देखते हैं तो नहीं चलेगा दो टीवी में। चलिए इसको डायग्राम के जरिए समझते हैं, अगर किसी को ये समझ में नहीं आया तो। ये दो Diode है और ये PF का कनेक्शन हम कर रहे हैं, ये, ये चला जाएगा LNB में, आउट हो रहा है, यहाँ से हम इन करेंगे। दोस्तों मैनुअल मल्टीमीटर का भी हमने वीडियो डाला है, आप उसमें भी Diode के बारे में जान सकते हो, प्लस माइनस के बारे में। ये हो गया। और अगर आपको ये डायग्राम समझ में नहीं आया तो मैं ये सीधे Diode का सिंबल के ज़रिए बना रहा हूँ। इस तरह से दो प्लस साइड को मिला देना है और दोनों के ऊपर एक एक हमें PF लगा देना है। ये हो गया आउट। और ये एक मैं Dish Antina ही बना देता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए।
ये Dish Antina, ये LNB स्टैंड हो गया, ये हमारा LNB हो गया और ये केबल वायर इसे हम जोड़ देंगे। ये डिश डिश हो गया, Dish Antina. और यहाँ से हम लोग दो Reciver, जो कि set top box भी कहा जाता है, set top box यहाँ से इन करेंगे। यहाँ से दो set top box इन करेंगे। इस टाइप का कनेक्शन करने के बाद आपका set top box बिल्कुल सेफ रहेगा। ये हो गया Diode और PF। PF हमें वन के का लेना है मिनिमम दो पीस, और Diode लेना है हमें चार हज़ार सात नंबर का दो Diode लेना है, जो एक रुपया करके मार्केट में आपका अवेलेबल है। टोटल खर्च Diode और PF का अप्रॉक्स चार रुपया ही होगा। दोस्तों Technical dmk चैनल को अगर आपने Subscribe नहीं किया है तो ज़रूर करो Subscribe. मैं इसी तरह टेक्निकल वीडियो लाता रहता हूँ। हमें पूरा उम्मीद है कि इस circuit के बाद आप दो Reciver एक dish TV पे ज़रूर चला लोगे। तो ठीक है दोस्तों, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।